दोस्तों नमस्कार। तो वीडियो बिल्कुल पूरी देखना ज़रूर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज हम प्रिवेसी और सिक्योरिटी के बारे में बात करेंगे और इंडिया के अंदर अनफॉर्चुनेटली 90 परसेंट जो लोग हैं वो इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते। अब ऐसे में बात करते हैं शाओमी जैसे बहुत बड़े ब्रांड की, जो कि इंडिया में बहुत अच्छा कर रहा है और यहाँ पे इंडिया के अंदर चाइनीज़ ऐप को बैन करने के बाद में यहाँ पे जो बात आगे आई है तो यहाँ पे बहुत बड़ी बात। इसके पहले भी ये प्रॉब्लम जो थी, ये सिक्योरिटी इशू था, ये पहले से था, लेकिन अभी यहाँ पे लोगों को समझ में आ रहा है, बहुत से क्रिएटर इस बात को उठा रहे हैं। तो ऐसे में यहाँ पे जो शाओमी के रेडमी और पोको के smartphone, इनमें क्लीनर आता है जो कि सिक्योरिटी का एक ऐप होता है और ये एक्चुअल में करता क्या कि आपके फ़ोन को बूस्ट करता है, क्लीन करता है और यहाँ पे आपके फ़ोन को वायरस से फ्री करता है, ऐसे इसका कहना है। तो ऐसे में इसमें क्लीन मास्टर का यूज़ किया जाता है, जो क्लीन मास्टर बहुत ही सालों पहले प्ले स्टोर से हटाया गया है और साथ ही में ये बहुत बदनाम भी है क्योंकि ये डाटा लीक करता है, चोरी करता है, बहुत से इसके ऊपर आरोप लगे, तो एक बहुत ही बदनाम वाला ऐप है। ऐसे में इसका जो डेवलपर है वो चीता मोबाइल, तो चीता मोबाइल के जो भी ऐप्स होते हैं, बहुत से ऐप्स है इसके, वो अभी ऐप स्टोर पे आपको नहीं मिलेंगे। और बहुत कुछ चार पाँच सालों पहले मैं भी क्लीन मास्टर को यूज़ कर रहा था, जो कि एक झाड़ू आती थी और क्लीन करके जाती थी। तो ऐसे में उसके बाद में जब यहाँ पे समझ में आया कि ये क्लीन मास्टर जो है, ये जो चीता मोबाइल है, बहुत ज़्यादा फ्रॉड है, तो ऐसे में इससे यूज़ करने का मतलब ही नहीं बनता। और ऐसे में यहाँ पे फिफ्टी नाइन ऐप्स को जो है इंडिया में बैन किया है, उसके अंदर चीता मोबाइल के सभी ऐप्स भी है। तो ऐसे में यहाँ पे ये क्लीन मास्टर को सिक्योरिटी वाले ऐप में देना ही क्यों है शाओमी को, पोको का फ़ोन हो या फिर रेडमी का फ़ोन हो। तो ये सबसे बड़ा यहाँ पे प्रीवेसी इशू फाउंड हुआ है। अब ये करता है क्या, जब आप smartphone खरीदते हो तो जब आपको स्टार्टिंग में जब इसमें जाते हो सिक्योरिटी के अंदर अपने फ़ोन को बूस्ट करने के लिए, तो आप एक एक्सेस मांगता है, अलाउ बोलता है। तो जब आप इसे अलाउ करोगे तो सभी परमिशन को एक्सेस कर लेता है आपके फ़ोन के, माइक्रोफोन, स्टोरेज, कॉन्टैक्ट, लोकेशन, सब कुछ यहाँ पे परमिशन अलाउ कर लेता है, एक्सेस ले लेता है। तो यहाँ पे एक सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है और यहाँ पे सिक्योरिटी वाला ऐप है। तो यहाँ पे इससे माइक्रोफोन की और यहाँ पे लोकेशन की सभी जो एक्सेस की ज़रूरत क्यों पड़ती है और यहाँ पे डिनाई भी नहीं कर पाते। तो ऐसे में यहाँ पे इस फ़ोन में तो इशू है और इसके ऊपर हम बात तो करेंगे ही। और यहाँ पे अगर बात करें सैमसंग के फ़ोन की, तो सैमसंग के फ़ोन में भी डिवाइस केयर का एक ऑप्शन आता है जो कि आपके फ़ोन को बूस्ट करता है, या फिर इसमें वायरस क्लीनिंग का ऑप्शन होता है, बैटरी को यहाँ पे बहुत हद तक यहाँ पे अलग अलग सेटिंग होती है कि बैटरी कैसे कम यहाँ पे आप ड्रेन हो, सब कुछ यहाँ पे ऑप्शन होते हैं। तो ये कितना सिक्योर है सैमसंग के फ़ोन, या ये भी सिक्योर नहीं है? तो यहाँ पे एक बात बताऊँ कि सैमसंग के जो फ़ोन है, आप थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, सैमसंग के फ़ोन में आपको क्लीन मास्टर जैसा कोई भी यहाँ पे डेफिनेशन देखने नहीं मिलती, तो क्लीन मास्टर का यहाँ पे सवाल आता ही नहीं है। तो यहाँ पे एक बात होती है कि सैमसंग के यहाँ पे डिवाइस केयर में क्लीन मास्टर है नहीं, तो ये उससे ज़्यादा सिक्योर हो जाता है। दूसरी बात की इसमें जो आपको वायरस स्कैनर मिलता है वो आपको मैकफी का मिलता है। तो मैकफी एक एंटीवायरस है जो कि अमेरिकन कंपनी है, जो कि इसमें आपको कोई इशू फाउंड नहीं होता। और दूसरी बात की यहाँ पे जो सैमसंग का डिवाइस केयर, ये भी कुछ एक्सेस लेता है जो कि यहाँ पे स्टोरेज और टेलीफोन के लेता है, लेकिन यहाँ पे बहुत ही मिनिमम एक्सेस लेता है, तो और ज़्यादा एक्सेस ये नहीं लेता, लोकेशन नहीं लेता, माइक्रोफोन नहीं लेता, तो ये बिल्कुल ठीक है। और सैमसंग एक ब्रांड है, भरोसा है, और ये चाइनीज़ कंपनी नहीं है। सैमसंग का एक ऐप स्टोर है जो कि गैलेक्सी स्टोर, इसमें बहुत से परमिशन ये लेता है, जैसे कि स्टोरेज, टेलीफोन, लोकेशन, कॉन्टैक्ट। लेकिन आप इसे डिनाई भी कर सकते हो और लोकेशन जब है यहाँ पे जब आप ऐप को यूज़ करें तभी आप इसे लोकेशन एक्सेस दे सकते हो, ऐसा एक ऑप्शन भी आता है। तो ऐसे में यहाँ पे बहुत हद तक यहाँ पे ये इसका जो गैलेक्सी स्टोर है यहाँ पे इसके आप एक्सेस को डिनाई कर सकते हो, जो परमिशन ले रहा है उसे आप डिनाई कर सकते हो। और जो डिवाइस के उसमें आपको क्लीन मास्टर नहीं मिलता और जो एंटीवायरस मिलता है वो मैकाफी का मिलता है। और साथ ही में जो सैमसंग के फ़ोन होते हैं वो नॉक्स सिक्योरिटी के साथ में आते हैं, जो कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बेस के ऊपर होती है, जो कि आपको एक टॉप लेवल की सिक्योरिटी देती है, प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी के मामले में सैमसंग जो है वो इन सभी ब्रांड से बहुत ज़्यादा आगे है। तो ऐसे में सैमसंग का सवाल ही नहीं उठता कि आप इसके ऊपर ज़्यादा कुछ ब्लेम करो। अब यहाँ पे वीवो की, ओप्पो की या फिर रियलमी की बात करें तो यहाँ पे ओप्पो के फ़ोन में हो या फिर रियलमी के फ़ोन में हो, यहाँ पे दोनों ही फ़ोन एक में के साथ में कनेक्टेड है। फ़ोन मैनेजर करके एक एप्लीकेशन मिलता है जो कि इनबिल्ट होता है, ये भी आपको क्लीन करता है, आपके फ़ोन को कैचे क्लीन वगैरह करता है। तो ये भी जो है वो कुछ दो या तीन एक्सेस लेता है और ये भी आपको जो है वो डिनाई नहीं करने देता। लेकिन बात करें इसके सिक्योरिटी ऑप्शन में जाकर तो यहाँ पे भी ये आपको जो है वो 360 का यूज़ करता है, 360 क्लीनर का यूज़ करता है। ये एक चाइनीज़ कंपनी है 360 वाली, तो ये अभी भी जो है वो 360 जैसे या फिर क्लीन मास्टर जैसे एप्लीकेशंस को अपने इनबिल्ट ऐप में डाल रखे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल नहीं है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। हमारी इन्फॉर्मेशन ये कलेक्ट करते हैं, चाइनीज़ सर्वर पे अपलोड करते हैं, बहुत ज़्यादा डाटा लीक करते हैं। ऐसे में ये अपने फ़ोन में अपने इनबिल्ट एक सिक्योरिटी ऑप्शन में क्यों इन्हें ऐड कर रहे हैं। वीवो के अंदर एक अच्छी बात है कि इसमें भी एक आई मैनेजर आता है, तो उसमें भी आप जो है बहुत से एक्सेस लेता है, परमिशन लेता है, लेकिन आप उसे डिनाई कर सकते हो, आपको मर्जी हो तो आप उसे डिनाई भी कर सकते हो, एक्सेस भी कर सकते हो। और यहाँ पे इसमें जो है वो क्लीन मास्टर वगैरह का ऐसा फंडा मुझे देखने नहीं मिला है और कुछ फ़ोन में हो सकता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द ये चाइनीज़ कंपनी जो है वो यहाँ पे जो अपने फ़ोन में क्लीन मास्टर या फिर थ्री सिक्सटी का यूज़ कर सकती है या फिर करती भी है। तो ऐसे में आप इनको इसके बारे में थोड़ा सोचना पड़ेगा। और आप भी जब smartphone खरीदते हो तो आपको डेफिनेटली करना क्या है, तो आप जब भी smartphone खरीदते हो, नया smartphone वो ओप्पो वीवो रेडमी का जो भी हो, चाइनीज़ कंपनी का खरीदते हो, तो इनको सबसे पहले जो जो क्लीनर होता है इनको बिल्कुल ओपन मत कीजिए और इसे अलाउ मत कीजिए। अब आपने अगर अलाउ कर भी दिया है तो आपको एक करना है कि आप अपने फ़ोन को थोड़ा लंबी प्रोसेस से फॉर्मेट करना पड़ेगा और फॉर्मेट करने के बाद में फिर से जो है वो इसके सभी परमिशन जो है वो डिनाई हो जाएंगे। उसके बाद में जब आप इसे ओपन करोगे तो फिर से अलाउ मांगेगा, तो तब उसे अलाउ नहीं करना है, तो आपको फॉर्मेट करना पड़ेगा और फिर आपके सभी एक्सेस वो डिनाई हो सकती है। तो एक एक पर्याय है, जो एक ऑप्शन है जो कि आप यहाँ से कर सकते हो अगर आपने फ़ोन यूज़ कर लिया है और यहाँ पे आपने परमिशन अलाउ कर दी है इन सभी smartphone के क्लीनर एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पे एक अच्छा पर्याय और यहाँ पे ऑप्शन ये होता है कि आप सैमसंग का ब्रांड यूज़ कर सकते हो या फिर एप्पल यूज़ कर सकते हो। और आपको अगर Xiaomi, Redmi, Realme use करना है तो यहाँ पे सिक्योरिटी वाला ऑप्शन है उसको जो है वहाँ पे इनके अंदर एक्सेस मत दीजिए। और यहाँ पे Xiaomi ने जो बताया कि हम बहुत जल्द एक अपडेट आएगी, उसके बाद में ये सभी इशू जो है वो सॉल्व हो जाएंगे। अब देखते हैं कि इशू सॉल्व होते हैं नहीं, लेकिन आपको थोड़ा समझना है और आपको उसके बारे में ध्यान रखना भी है। तो आप ऐसे चाइनीज़ ब्रांड यूज़ कर रहे हो तो आपकी परमिशन कौन कौन से एप्लीकेशन किस किस तरीके से ले रहे हैं आपको ध्यान से देखना होगा। और आपको लगता है कि ये जो ऐप्स जो आपके एक्स्ट्रा परमिशन ले रहे हैं तो उनके ऊपर आपको थोड़ा सा एक्शन लेने की ज़रूरत है, आपको ध्यान देना है आपकी प्राइवेसी और सिक्योरिटी को लेकर। कंपनियां जो है वो डाटा को बहुत अलग तरीके से यूज़ करती है अलग अलग रिकमेंडेशन करने के लिए, साथ ही में इनका बिजनेस करने के लिए।
बहुत से अलग अलग एड्स दिखाई जाती है। तो ऐसे में यहाँ पे ये कंपनी को समझना पड़ेगा, इंडिया के अंदर ऐसे कुछ स्ट्रॉन्ग लॉज नहीं है जो कि इन सभी चीज़ों को रोक सके। तो ऐसे में यहाँ पे कंपनियाँ जो है मनमानी करती रहती है। तो इसके लिए आपको थोड़ा सजग रहना पड़ेगा और यहाँ पे आपको ही अपना जो है वो सिक्योरिटी प्रिवेसी को थोड़ा चेक करते रहना पड़ेगा। तो I think ये सभी कंपनियाँ जो है वो इसको सही से सॉर्ट आउट कर दे। तो आप भी जब नया smartphone खरीदते हो चाइनीज़, तो यहाँ पे आपको थोड़ा संभल करके यहाँ पे इनको परमिशन देनी है। तो यहाँ पे बस इतना है आज के इस वीडियो में। और आपको अगर ये वीडियो बिल्कुल इन्फॉर्मेशन आपको सही से मिली होगी, अगर आपको समझ में आया होगा तो इसे लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, सब्सक्राइब भी कर देना और साथ में बेल को भी दबा करके ऑल करना। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।